हाई दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अगर वन प्लस मोबायल में काल आने पर स्क्रीन बंद हो जाती है तो कैसे ठीक करेंगे तो इसके लिए फोन के सेटिंग्स में जाना है अब थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर एप्स का आप्सन मिलेगा इस अपर किलिक करना है फिर ऐप मैनेजमेंट या आपको ओपषन मिलेगा इस आपक करना है अब जहाँ पर बातो है और भी एप्रात्ते हैं उस सेटिंग में आ जाएंगे इसी सेटिंग में आना है और अब नीचे आकर फोन वाले एप को खोजना है तो देखे यहां परेंख फोन इस पर हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर force stop का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है और force stop कर देना है इतना करने के बाद अब यहाँ पर storage, usage या storage का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है फिर clear data का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है और okay कर देना है ऐसा करने से कुछ भी delete नहीं होगा कोई number delete नहीं होगा अब प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है फोन तो जैसे ही फोन सर्च करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा जिससे आप फोन लगाते हैं तो इस पर किलिक करके यहाँ से चेक करना है कि अपडेट है कि नहीं है अगर अपडेट नहीं रहेगा तो यहाँ से अपडेट कर लेना देखिए हमने कर रखा है तो इतना चेक करने के बाद अब अपने फोन को एक बार restart करना है कैसे restart करेंगे तो देखे जो फोन का लाख श्क्रीन वाली बटन है जिससे मोवाई लाख करते हैं इस बटन गो कुछ सेकेंड तक दबा कर रखना है तो यहाँ पर option आएगा restart का इस option पर क्लिक करना है और जैसे फिर से क्लिक कर देंगे तो phone अपने आप ही switch और focus switch on हो जाएगा इसे से कुछ भी delete नहीं होगा और जो problem रहेगी उसे ही हो जाएगी तो guys उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो उडियों को लाइक और चैनल को subscribe कर लीजिए एक प्यारा सा comment भी कर दीजिए thank you